नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Harshit Dwivedi. Spectrum modern history के पार्ट 115 में आपका स्वागत है। देखते हैं किस चीज़ के बारे में बात करेंगे। 28 मंथ्स ऑफ कांग्रेस रूल के बारे में बात हो रही है। तो Attitude Towards Labour, ये जो कांग्रेस की मिनिस्ट्रीज बनी थी प्रोविंसेस में, उन मिनिस्ट्रीज का लेबर के प्रति क्या एटीट्यूड था, उन्होंने Social Welfare Reform के फील्ड में काम किया और ओवरऑल ये जो 28 महीने का कांग्रेस मिनिस्ट्री का रूल था इसका Evaluation देखेंगे। तो 28 मंथ्स ऑफ कांग्रेस रूल के ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं। तो 28 मंथ्स ऑफ कांग्रेस रूल, मेरा नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको वो वीडियो मिल जाएगी। ये किताब खरीद लीजिए, मैं इस किताब को आपके साथ कंप्लीट करा रहा हूं। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों वीडियो पे लाइक का बटन, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अब तक आपने नहीं किया है। ये किताब है वेल एंड ओके, पुराना एडिशन है तो भी चलेगा, नहीं है तो नीचे दिए गए लिंक से खरीद सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके जेन्युइन डाउट से जवाब दूंगा, और Telegram पे आपको वीडियो की नोटिफिकेशन और पीडीएफ मिलती है तो वो भी ज्वाइन कर लीजिए। तो बात की जाए Attitude Towards Labour की। देखिए, जब इंडियन नेशनल कांग्रेस जीत के आई थी तब उसको लोगों की पार्टी समझा जा रहा था, वो लोगों की पार्टी थी भी, बट जब ये लोग पावर में आए तो पावर में दो चीजों के बीच में बैलेंस बिठाना था। एक तो लेबर और वर्कर के इंटरेस्ट को भी देखना था, साथ साथ इंडस्ट्रियल पीस को भी प्रमोट करना था। कांग्रेस में एक बहुत बड़ा तबका था जो इस बात को समझ चुका था कि भैया इंडस्ट्रियल पेस बहुत ज्यादा जरूरी है, इसलिए इंडस्ट्रीज का फलना फूलना भी जरूरी है। ये जो इंग्लैंड जैसे देश हैं वो अपनी इंडस्ट्रीज और प्राइवेट एंटरप्राइजेस के दम पे आगे आए हैं, तो कहीं ना कहीं इंडिया के इंडस्ट्रियल एस्टैब्लिशमेंट की जरूरत है, डेवलपमेंट की जरूरत है, उससे नौकरियां क्रिएट होंगी, पैसा आएगा। एट द सेम टाइम जो वर्कर्स इन इंडस्ट्री में काम करते हैं उसके लिए भी हमें काम करना है, क्योंकि फ्रीडम स्ट्रगल के लिए यही सपोर्ट बेस है। तो दोनों के राइट्स के बीच में एक बैलेंस लेके आना है। तो कांग्रेस मिनिस्ट्रीज को यह भी ध्यान देना है कि भैया लेबर्स को उनके राइट्स मिले, और at the same time Congress ministries को यह भी देखना है कि स्ट्राइक्स ज्यादा ना हो, हड़ताल ज्यादा ना हो, क्योंकि हड़ताल ज्यादा होगी तो काम धन बंद हो जाएगा, धंधा चौपट हो जाएगा। और कहीं ना कहीं जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे वो इन इंडियन कांग्रेसमैन के लोगों को सपोर्ट कर रहे थे नेशनल फ्रीडम स्ट्रगल में। तो ये कांग्रेस मिनिस्ट्री करने की कोशिश क्या करेंगी कि ये लोग स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन इशू करेंगी कि जो भी लेबर यूनियन स्ट्राइक पे जा रही हैं, स्ट्राइक पे जाने से पहले जो भी आर्बिट्रेशन पॉसिबल है उसको करें। आर्बिट्रेशन मतलब कि मांडवली, मांडवली मतलब कि जो वर्कर्स हैं और जो दूसरे इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनके बीच में बातचीत, कि भैया स्ट्राइक करने से पहले बातचीत करके लेबर अपनी डिमांड रखे, जो लेबर्स की वाजिब डिमांड है वो वो इंडस्ट्रियलिस्ट मान ले और एक सेटलमेंट हो जाए, काम चलता है, स्ट्राइक ना हो। तो हमेशा इंडस्ट्रियलिस्ट और लेबर के बीच में गुडविल क्रिएट करने की बात की जाती थी। इसमें कांग्रेस मिनिस्ट्रीज अपने अपने लेवल पे आप कह सकते हो कि एक मीडिएटर की तरह काम करती थी। अब देखिए, इंडस्ट्रीज अलग-अलग प्रोविंसेस में अलग-अलग लेवल पे काम करती थी। भैया अलग-अलग प्रोविंसेस की अपनी अलग-अलग गवर्नमेंट थी और वो अलग-अलग गवर्नमेंट अपने अंदर आने वाली जो इंडस्ट्रीज थी उनको रेगुलेट करती थी। ठीक है, तो अलग-अलग जगहों की गवर्नमेंट का जो रुख था वो भी अलग-अलग था।
ओके, लेकिन आप देखिए दोस्तों कि ये जो मिलिटेंट ट्रेड यूनियन प्रोटेस्ट थे, मिलिटेंट ट्रेड यूनियन प्रोटेस्ट क्या हो गए कि भैया वो लेबर जो कि स्ट्राइक करने के साथ साथ तोड़ फोड़ पे उतर है, वायलेंस पे उतर है, तब जब ये ट्रेड यूनियन वायलेंस पे उतर आते थे तो इनको लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम्स की तरह डील किया जाता था। और जब लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम्स की तरह डील किया जाएगा तो कुछ स्टेट्स की कांग्रेस मिनिस्ट्रीज क्या बोलेंगी पुलिस को कि जाओ भाई इनको कंट्रोल करो, ये जो राइट्स कर रहे हैं उनको कंट्रोल में लेके आओ। तो ओवरऑल कहीं ना कहीं कांग्रेस मिनिस्ट्रीज इन लेबर्स के कभी-कभी एंटी स्टांस भी ले लेंगी जब लेबर्स ज्यादा वायलेंस पे उतर आएंगे। ये चीज लेफ्टिस्ट को पसंद नहीं आ रही थी, खासकर जो जवाहरलाल नेहरू द्वारा लेड तबका था, जवाहरलाल नेहरू सुभाष चंद्र बोस द्वारा लेड तबका था, उसको पसंद नहीं आ रही थी। अक्सर कर जो लोग वायलेंस के थ्रू अपने मूवमेंट को चलाते थे, मिनिस्ट्रीज ऑर्डर देती थी कि सेक्शन 144 के अंदर इनको अरेस्ट कर लिया जाए, बहुत सारे ऐसे लीडर्स को अरेस्ट भी किया गया। इन सब चीजों से जवाहरलाल नेहरू खुश नहीं थे। लेकिन जवाहरलाल नेहरू ये जानते थे कि ये जो मिनिस्ट्रीज हैं ये इंडियन नेशनल कांग्रेस का पार्ट है, और अगर जवाहरलाल नेहरू इन्हीं मिनिस्ट्रीज के अगेंस्ट में स्टेटमेंट देंगे तो इंडियन नेशनल कांग्रेस पूरे इंडिया के सामने कमजोर बन के सामने आएगी। इसलिए सामने से जवाहरलाल नेहरू इनका सपोर्ट करते थे, पीछे से जवाहरलाल नेहरू इनको रिफॉर्म करने की कोशिश कर रहे थे। गांधी जी, अब देखिए जो ट्रेड यूनियंस वायलेंट प्रोटेस्ट कर रहे हैं, आपको मैंने पहले बताया है कि हिंसावादी भावना को गांधी जी ने किसी भी फॉर्म में प्रमोट नहीं किया। तो अगर किसी ट्रेड यूनियन ने वायलेंट प्रोटेस्ट किया है तो गांधी जी कभी भी उसको जस्टिफाई नहीं करते थे। लेकिन at the same time Gandhi ji ये भी बोलते थे कि ये जो लोग बवाल कर रहे हैं, वायलेंस कर रहे हैं, इनको सिखाने की जरूरत है, इनको पॉलिटिकल एजुकेशन देने की जरूरत है, इनको मास का पार्ट बनाने की जरूरत है, इनके अंदर नेशनलिस्टिक फीलिंग लाने की जरूरत है। तो जो इन लोगों के अंदर का गुस्सा था, गांधी जी उसको फ्रीडम स्ट्रगल की तरफ चैनलाइज करना चाहते थे। At the same time Gandhi ji और नेहरू जी ये भी चाहते थे जो पॉसिबल जो सपोर्ट बेस है कांग्रेस का वो ना एरोड हो। आप देखिए बहुत मुश्किल से इंडियन नेशनल कांग्रेस में जो पार्टी मेंबर्स जैसे गांधी जी, नेहरू जी, उनको ये पता था कि भैया इंडियन नेशनल कांग्रेस की पॉपुलैरिटी बहुत मुश्किल से बनी है और अगर इंडियन नेशनल कांग्रेस इंडिया के सामने लड़ती नजर आएगी तो उसकी जो पॉपुलैरिटी है वो कम होगी। ओके, तो यहाँ गांधी जी और नेहरू जी दोनों ने कांग्रेस मिनिस्ट्रीज के साथ रिक्वेस्ट की कि भैया जो भी एजिटेटर्स हैं इनके साथ आप प्यार के साथ डील करिए। बात की जाए Social Welfare Reforms की, तो Social Welfare Reforms के नाम पे इन मिनिस्ट्रीज ने क्या किया, तो भाई हरिजन्स के वेलफेयर के लिए बहुत सारे स्टेप्स लिए गए। जैसा कि मैंने आपको बताया था, हरिजन वेलफेयर के लिए एक पूरा का पूरा मूवमेंट चला रहे थे गांधी जी। तो अलग-अलग प्रोविंसेस में टेम्पल एंट्री पे जो बैन था डिप्रेस्ड क्लासेस के अगेंस्ट, उस बैन को हटाया गया। पब्लिक फैसिलिटीज जो कि केवल अपर कास्ट के लोगों के लिए रिजर्व थी, उनको सारे कास्ट के लोगों के लिए खोला गया। स्कॉलरशिप प्रोवाइड की गई उन डिप्रेस्ड क्लास के बच्चों को जो स्कूल जाना या कॉलेज जाना अफोर्ड नहीं कर सकते।
और ये कोशिश की गई कि जो सो कॉल्ड डिप्रेस क्लासेस हैं उनको पुलिस में और गवर्नमेंट सर्विसेज में और ज़्यादा नौकरियां मिले। तो कहीं ना कहीं डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों तरीके से डिप्रेस क्लास को ऊपर उठाए जाने की कोशिश की गई। फिर एट द सेम टाइम ये भी समझने लगे कि देखिए अगर इंडिया को आगे बढ़ाना है तो इंडिया में जो लोग हैं उनको आगे बढ़ाना होगा, इसलिए उनके ह्यूमन रिसोर्स को, उनके स्किल्स को डेवलप करना पड़ेगा। स्किल्स को डेवलप करने के लिए प्राइमरी एजुकेशन भी देनी पड़ेगी, टेक्निकल एजुकेशन भी देनी पड़ेगी और हायर एजुकेशन भी देनी पड़ेगी, साथ साथ हेल्थ और सैनिटेशन भी करना पड़ेगा। क्योंकि पब्लिक हेल्थ और सैनिटेशन होगा तो लोगों की हेल्थ अच्छी रहेगी, लोगों की हेल्थ अच्छी रहेगी तो वो ज़्यादा प्रोडक्टिव रहेंगे। फिर भाई गांधी जी की रिस्पेक्ट तो करते ही थे इंडियन ये जो कांग्रेसमैन थे जो कि मिनिस्ट्रीज में बैठे थे, तो भाई खादी को इनकरेजमेंट दिया गया, खादी के जो बुनना था उसको इनकरेजमेंट दिया गया, खादी से और कपड़े बनाए जाए इस चीज़ की कोशिश की गई। प्रिजन में जो रहने वाले कैदी थे उनके लिए कुछ रिफॉर्म्स किए गए। तो भैया इंडियन कैदी जो प्रिजनर्स में बंद रहते थे उनकी हालत बहुत खराब थी, तो बोला गया कि हाँ भाई उनके लिए कुछ करिए। इंडिजीनियस इंटरप्राइजेस यानी इंडिया के लोग जो अपनी इंटरप्राइजेज और इंडस्ट्रियल बेस को सेटअप कर रहे थे उनको इंकरेजमेंट दिया जाने लगा। फिर भाई एक नेशनल प्लानिंग कमेटी बनाई गई और ये जो नेशनल प्लानिंग कमेटी बनाई गई थी ये 1938 में बनाई गई थी सुभाष चंद्र बोस जी के अंदर। 1938 में Subhash Chandra Bose ji Indian National Congress के प्रेसिडेंट थे। ये जो हरिपुरा और त्रिपुरी सेशन है ना इंडियन नेशनल कांग्रेस का, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है। इसके ऊपर मैं पहले वीडियो बना चुका हूं और इसके ऊपर आपको अगली वीडियो में मैं बहुत सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा। ठीक है, तो नेशनल प्लानिंग कमेटी के थ्रू प्लानिंग करने की कोशिश की गई। ये एक सेंट्रलाइज्ड कमेटी बनाई गई जिसमें इंडियन नेशनल कांग्रेस के दिग्गज नेता होंगे। ये दिग्गज नेता बैठ के डिसाइड करेंगे हाँ भाई डेवलपमेंट में हमको क्या क्या करना है, प्लानिंग में हमको क्या क्या करना है। फिर कुछ और भी मास एक्टिविटी कांग्रेस कंडक्ट करा रही थी जिसमें मिनिस्ट्रीज मदद कर रही थी, जैसे कि मास लिटरेसी कैंपेन चलाए गए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इंडिया में पढ़ाने लिखाने की कोशिश की गई। उसके बाद कांग्रेस ने अपने पुलिस स्टेशन बनाए, अपने पंचायत बनाए। तो भैया पुलिस स्टेशन अंग्रेजी सरकार के तो थे ही, साथ साथ इंडियन नेशनल कांग्रेस ने उन्हें खुद के पुलिस स्टेशन बनाए जहां पे इंडियन नेशनल कांग्रेस के मेंबर्स बैठते थे और लोगों से कहा जाता था कि आप आके अपनी ग्रीवेंसेस यहाँ पे रजिस्टर करो, जो हो सकेगा वो इंडियन नेशनल कांग्रेस आपके लिए करेगी। कांग्रेस ग्रीवेंस कमिटीज बनाई गई स्टेट्स में, प्रोविंसेस में, जो कि रेगुलरली पिटिशंस भेजा करती थी गवर्नमेंट को। तो अगर कोई स्टेप गवर्नमेंट से करवाना है, कोई एक्शन लेना है, तो एक बड़ा सा चिट्ठी लगी गवर्नमेंट को और उस पर बहुत सारे लोगों के सिग्नेचर किए, जिससे ये पता चला कि हाँ भाई लोगों की डिमांड ये है। Evaluation बात की जाए कि भैया ये कितना इफेक्टिव है और कितना इफेक्टिव नहीं है।
आप अगर देखो तो ऐसा नहीं बोला जा सकता कि ये जो मिनिस्ट्रीज थी, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के अंदर ये जो 1937 वाले प्रोविंशियल इलेक्शंस हुए थे उसमें जो बनी थी, ये बिल्कुल परफेक्ट थी। देखिए परफेक्ट नहीं थी। इस मिनिस्ट्री के लोग भी आपस में लड़ाई कर रहे थे। अपॉर्चुनिज्म और हंगर फॉर पावर था। कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिस्टिक आइडियोलॉजी को लेके पैसे कमाना, पावर की इनको आदत पड़ गई थी तो बड़े-बड़े घरों में रहना, गाड़ियों में आना जाना, ये सब चीज़ें भी इनके अंदर आने लगी। लेकिन कहीं ना कहीं इन कांग्रेसमैन में काउंसिल में इतना वर्क किया कि ज़बरदस्त एडवांटेज मिला है इंडिया को। कुछ लोगों ने तो छोड़ के थोड़ा अंग्रेजों की साइड हो गए, बट कुछ लोग इंडियन नेशनल कांग्रेस के कोर ऑब्जेक्टिव के साथ जुड़े रहे। तो ये जो 28 महीने का कांग्रेस का रूल था, इसने बहुत सारे बेसिक चेंजेस किए। देखते हैं एक एक करके बेसिक चेंज क्या है कि देखिए, इस 28 महीने के नियम के बाद, रूल के बाद इतना पता चल गया कि अगर इंडिया में सोशल ट्रांसफॉर्मेशन लेके आना है तो जरूरी है कि सरकार में इंडियन लोग बैठे हों। मतलब कि अगर आप सोसाइटी को, जो दकियानूसी सोसाइटी है इंडिया की, इसमें अगर आपको सोशल ट्रांसफॉर्मेशन लेके आना है तो भैया गवर्नमेंट इंडियंस चलाएं, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि ये अंग्रेज तो हमारे मैकेनिज्म को एडवांस होने नहीं देंगे। वो चाहते हैं कि इंडियंस दकियानूसी ख्यालात के साथ जिएं और मरे ताकि उनका राज बना रहे। उसके बाद कांग्रेसमैन ने यह भी डिमॉन्स्ट्रेट किया कि हम स्टेट द्वारा दी गई पावर का इस्तेमाल करके स्टेट को हरा सकते हैं। तो ये जो 1937 के इलेक्शंस लड़े थे इंडियन नेशनल कांग्रेस ने, ये इलेक्शंस किसके अंदर बताई गई थी methodology government of India act 1935। तो उसके अंदर जो पोस्टें बनाई गई, उन्हीं पोस्टों के लिए इलेक्शन लड़के उन्हीं पोस्टों पे बैठ के अंग्रेजी सरकार को अपोज करने वाला काम किया यहाँ पे कांग्रेस मिनिस्ट्रीज ने। तो मतलब कि अंग्रेजी सरकार के तौर तरीकों को इस्तेमाल करके हम अंग्रेजी सरकार को हराएंगे, ये दिखाया कांग्रेसमैन ने। कुछ कुछ जगहों पे ये जो कांग्रेस की मिनिस्ट्रीज थी, इनका मैनेजमेंट इतना अच्छा था कि जो धर्म के नाम पे हिंसा भड़क जाती थी, दंगे भड़क जाते थे, इनको उन्होंने कुछ हद तक कंट्रोल करने में कामयाब रहे। हालांकि पूरी तरीके से कंट्रोल नहीं कर पाए। इन मिनिस्ट्रीज जब बनी हुई थी, काम कर रही थी, उस समय पे देश में बहुत जगहों पे कम्युनल राइट्स देखने को मिले। ब्यूरोक्रेसी का मोरल डाउन हो गया। ब्यूरोक्रेसी मतलब अंग्रेज के टट्टू, चाहे वो इंग्लैंड से आए हुए गोरे हों, चाहे वो इंडिया के ब्यूरोक्रेट्स हो, उनका कहीं ना कहीं मोरल डाउन हो गया। क्योंकि देखिए, पहले प्रोविंशियल ऑटोनॉमी नहीं थी तो इन लोग की बहुत चलती थी, ब्यूरोक्रेसी की बहुत चलती थी। अभी क्या हुआ कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स में मिनिस्ट्रीज को बहुत ताकत दे दी गई। जब प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स ने मिनिस्ट्रीज को बहुत ताकत दे दी गई तो ये मिनिस्ट्रीज ब्यूरोक्रेसी से अकाउंटेबिलिटी मानेंगे, लॉ पास करा के ब्यूरोक्रेसी से बोलेंगे आप इसको इंप्लीमेंट करो। तो पहले ब्यूरोक्रेसी जो अपने हिसाब से काम करती थी, बिल्कुल राजाओं की तरह रहती थी, अब उनको इन मिनिस्टर्स की बात सुननी पड़ रही थी जो कि इंडियंस थे, जिससे ब्यूरोक्रेसी का मोरल डाउन हो गया, उनकी कमाई बंद हो गई। ये कहाँ से कांग्रेसमैन आ गए जो हमसे जबरदस्ती काम करवा रहे हैं, ये सब चीजें ये लोग सोचने लगे। कौन? ब्यूरोक्रेसी।
फिर भाई इन काउंसिल की मदद से बहुत सारे हॉस्टाइल एलिमेंट्स, वो एलिमेंट्स जो कि प्रो अंग्रेज थे और एंटी इंडिया थे, उनको दबाने में मदद मिली, उनको न्यूट्रलाइज करने में मदद मिली, जैसे कि लैंडलॉर्ड जमींदार। देखिए लैंडलॉर्ड्स और जमींदार हमेशा से ही इंडिया के जो किसान थे उनको दबा रहे थे। कहीं ना कहीं जो प्रोविंशियल कांग्रेस बनी थी ना, प्रोविंशियल कांग्रेस जो सरकारें बनी थी, उन सरकारों ने जमींदारों और जोतेदारों से बात करके काफी चीजों को सुधारने की कोशिश की, क्योंकि अब तक जमींदारों को भी हल्का हल्का आइडिया लगने लगा था कि आज नहीं तो कल इंडियन नेशनल कांग्रेस को सेल्फ गवर्नमेंट तो मिल ही जाएगी अगर कंप्लीट इंडिपेंडेंस नहीं मिला तो। और उसके बाद अगर ये इंडियन नेशनल कांग्रेस वाले ताकत में आते तो हमारा काम करना मुश्किल कर देते हैं। तो जमींदारों ने सोचा कि अभी से इनके साथ बना के रखो, ठीक है। फिर भाई अब लोगों को ये समझ में आने लगा कि कांग्रेस मिनिस्ट्रीज राज तो कर ही रही है, हो सकता है आगे आने वाले समय में हमें इंडिपेंडेंस भी मिल जाए, तो उसके बाद किस तरीके से काम होगा उसका कुछ अंदाजा लगा लोगों को। फिर भाई पहले ये जो वाइट्स मैन बर्डन वाला जो व्यू पॉइंट बना रखा था इंडियंस की तरफ कि Indians are not fit for governance, वो अपने हिसाब से चीज़ें नहीं कर सकते, अंग्रेजों के लिए बर्डन है ये, तो अंग्रेजों को सब कुछ करना पड़ेगा, ये मिथ अब जा चुकी थी। जब Indian Congressman Indian National Congress की प्रोविंशियल कमेटीज में काम कर रहे थे, उस समय लोगों ने देखा कि कितना अच्छा काम कर सकते हैं। लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में बिना इंडिया के साथ डिस्कस किए हुए अंग्रेजों ने इंडिया को as a party to second world war बना दिया, जिसके चलते अक्टूबर 1939 में इन मिनिस्ट्रीज ने रिजाइन कर दिया। तो 28 महीने का रूल रहा है इन मिनिस्ट्रीज का। और खास बात दोस्तों यहाँ पे ये थी कि जब कांग्रेस की विक्ट्री हुई थी ना इलेक्शंस में, उस समय पे एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेंड निकल के आया था। विक्ट्री हुई इलेक्शंस में कांग्रेस की, जो इंडस्ट्रियल क्लास थी उसको ये लगा कि कांग्रेस उनकी मदद करेगी, जो वर्किंग क्लास थी उनको ये लगा कि कांग्रेस उनकी मदद करेगी। अब कुछ जगहों पे कांग्रेस ने एक प्रॉपर डेलिकेट बैलेंस बिठाने की कोशिश की, कुछ जगहों पे कांग्रेस ने वर्कर्स को बहुत दबाया, और जब वर्कर्स को एक लिमिट से ज्यादा दबाया गया तो वर्कर्स का पलट के रिस्पॉन्स आएगा, और इस तरीके का रिस्पॉन्स बॉम्बे, गुजरात, यूनाइटेड प्रोविंस और बंगाल में देखने को मिला। तो लोगों को गुस्सा आने लगा। लोग जो शुरुआत में सोच रहे थे कि ये जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के लीडर्स चुन के आए हैं ये हमारे फेवर में सब काम करेंगे, बट कहीं ना कहीं ये लीडर्स थोड़ा बहुत इंडस्ट्रियल क्लास के फेवर में काम करने लगे थे। अब मैं यहाँ आपको बताना चाहूंगा, इंडस्ट्रियल क्लास के फेवर में काम कर रहे थे इसका मतलब ये नहीं कि वो गलत काम कर रहे थे। कहीं ना कहीं इन लोगों को पता था कि इंडस्ट्रियल क्लास की जरूरत पड़ेगी नौकरियों को बनाने में, एम्प्लॉयमेंट देने में, ठीक है। फिर भाई कांग्रेस लीडरशिप के सामने एक और प्रॉब्लम आई कि प्रिंसली स्टेट्स के साथ सिचुएशन को किस तरीके से डील किया जाए। जैसे कि प्रजामंडल मूवमेंट शुरू हुआ, ठीक है। प्रजामंडल मूवमेंट क्या था? ग्रेटर डेमोक्रेसी के लिए। अब आपको पता है कि प्रोविंसेस में राजे रजवाड़ों का राज है। इंडियन नेशनल कांग्रेस चाहती है कि धीरे धीरे पूरा का पूरा इंडिया प्रिंसली स्टेट्स, ये जो पूरा का पूरा इंडिया है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के अंदर आ जाए।
प्रिंसली स्टेट्स में शुरुआत में इंडियन नेशनल कांग्रेस की एंट्री उतनी हुई नहीं थी। जो ब्रिटिश रूल्ड इंडिया था वहां पर इंडियन नेशनल कांग्रेस की अच्छी खासी एंट्री हो गई। तो जब स्पेसिफिक प्रिंसली स्टेट्स द्वारा रूल्ड प्रोविंसेस में इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल को चलाई जाने की बात की गई तो कांग्रेस मिनिस्ट्रीज उतना प्रोएक्टिव एक स्टेप नहीं ले पाई और कहीं ना कहीं ऑल इंडिया मुस्लिम लीग भी इंडियन नेशनल कांग्रेस से बहुत नाराज थी। All India Muslim League Indian National Congress के साथ कोalition में सरकार बनाना चाहती थी। इंडियन नेशनल कांग्रेस उसमें इंटरेस्टेड नहीं थी। इंडियन नेशनल कांग्रेस जानती थी कि जो मुस्लिम लीग है ये कम्युनलिज्म को फैला रही है, इसलिए इसको रोकने की जरूरत है। इसलिए मुस्लिम लीग भी नाराज हो गई इंडियन नेशनल कांग्रेस से और उन्होंने एक कमेटी स्टैब्लिश की जिसका नाम था पीरपुर कमेटी। ये 1938 में स्टैब्लिश की गई। क्या काम था इस पीरपुर कमेटी का कि भैया कांग्रेस मिनिस्ट्रीज ने जो भी एट्रॉसिटीज करी हैं उन एट्रॉसिटीज को लोगों के सामने लेके आइए। इस कमेटी में मुस्लिम लीग क्या बताने की कोशिश कर रहा है कि कांग्रेस मुस्लिमों को रिलीजियस राइट्स नहीं करने देते, उर्दू को दबा रहे हैं, हिंदी को प्रमोट कर रहे हैं, मुस्लिम्स को प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल रहा है पॉलिटिकल फील्ड में, इकोनॉमिक फील्ड में। तो जो कांग्रेस मिनिस्ट्रीज बन के आई थी उनको एक चीज तो क्लियर हो गई कि देखिए इलेक्शन लड़के जीतना एक बात है, लेकिन लड़के जीतने के बाद सरकार को चलाना ये दूसरी बात है। क्योंकि जब आप सरकार में बैठे होते हो ना, आपके साथ बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस होती हैं और उस समय पर आप एक चीज रियलाइज करते हो कि आप सबकी एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं कर सकते। तो ये था इस चैप्टर का सार दोस्तों। Thank you for watching. I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा। लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए वीडियो को। Good bye.